Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ gobhikekabab की रेसिपी। आप इन्हें गोभी की टिक्की भी कह सकते हैं। अगर आपके यहाँ कोई अचानक से मेहमान आता है तो आप फटाफट इन्हें बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। gobhikekabab बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की गोभी को अच्छे से धो के कद्दूकस करके लिया हुआ है। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। ये लगभग 250 ग्राम की जितनी गोभी है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। एक पिंच हींग डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच जीरा और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, जो कि इसे थोड़ा सा चटपटा टेस्ट देगा। आधा चम्मच हमने इसमें आमचूर पाउडर डाला हुआ है, जिससे कि इसमें अच्छी सी खटास आएगी। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बेसन, साथ ही साथ डालेंगे एक बड़े चम्मच चावल का आटा, जिससे कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और साथ ही साथ ये तेल भी कम एब्जॉर्ब करेंगे। सारी चीज़ों को हम पहले सूखा ही अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं होती है। गोभी के मॉइस्चर से ही अच्छे से बाइंड होने लगता है। तो अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको ये थोड़ा सा गीला लगता है तो आप इसमें एक चम्मच बेसन या चावल का आटा मिला सकते हैं। तो मुझे ये थोड़ा सा गीला लग रहा था तो मैंने एक चम्मच इसमें चावल का आटा और डाला हुआ है। और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे इस तरीके का बनाना है जिससे कि हम अच्छी सी टिक्कियाँ बना सकें। इसमें हम काफ़ी सारा डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। तो ये देखिए, एक बॉल इस तरह से हम तैयार करेंगे और इसे फिर थोड़ा सा फ्लैट करेंगे और इसे अच्छी सी टिक्की का शेप दे देंगे। तो ये लीजिए, ये हमारी गोभी की टिक्की बनके तैयार है। तो सेम इसी तरह से हम बाकी और भी बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ये टिक्कियाँ बना के तैयार कर ली हुई हैं और एक कप गोभी में छः टिक्कियाँ बनी हुई हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे, जिसके लिए कढ़ाई में हमने तेल गरम होने के लिए रखा हुआ है। तो तेल मीडियम गरम होना चाहिए और मीडियम गरम तेल में ही हम इन्हें फ्राई करेंगे।
तो देखिए एक एक करके हम ये टिक्की डाल देंगे और शुरुआत में हम इन्हें बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, इन्हें ऐसे ही पकने देंगे। जब ये एक साइड से हल्की सी पक जाएगी, यानी कि इनकी जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब हम इन्हें पलट देंगे। तो अभी ये कम पकी हुई हैं तो हम इन्हें थोड़ी देर और पकाएंगे, इसके बाद इसे टर्न करेंगे। तो ये देखिए अब अच्छा सा कलर आ गया है, एक साइड से अच्छे से पक गई हैं। तो सभी को हमने टर्न कर दिया हुआ है और दोनों साइड से अच्छा सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। और ये लीजिए हमारी बहुत ही स्वादिष्ट क्रिस्पी गोभी की टिक्कियाँ बनके तैयार हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मैंने इसे हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व किया हुआ है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।